Okay, welcome all of you and welcome on GATE ACADEMY. तो आज हम लोग जो है वो अपने शॉर्ट वीडियो का सेकेंड सेशन जो है वो देखने वाले हैं। और पहले वाले सेशन में यानी कि जो हम लोगों ने कल टॉपिक देखा था उसमें कई सारे बच्चों का बहुत सारा अप्रिसिएशन आ रहा है कि सर आप ऐसा कुछ प्लान करिए जो कि काफ़ी हेल्पफुल है रिवीजन के लिए एंड इंटरव्यू के लिए, और ख़ासकर जो है टॉपिक की जो क्लैरिटी होती है उसका जो डेप्थ एनालिसिस होता है उस पॉइंट ऑफ व्यू से जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उसी में आज हम लोग जो है इस अपने सेकेंड सेशन को जो है वो देखने वाले हैं। और आज का भी टॉपिक जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये हाइड्रोलिक्स मशीन से है, और यानी कि हम लोग बात करेंगे आज Priming Method की जो हम Pump में करते हैं। ठीक है, तो प्राइमिंग के बारे में हम बात करने वाले हैं और ये इंटरव्यू में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक है। तो आराम से बढ़िया लास्ट तक देखिएगा एंड हम्बल रिक्वेस्ट है कि इसको शेयर, लाइक एंड कमेंट करना वीडियो पे मत भूलिएगा, क्योंकि यही सारी चीज़ें हैं जो as a teacher, as a faculty हमें क्या करती हैं, मोटिवेट करती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो जो है आप मेरे टेलीग्राम को जो है वो ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, आ, सिंपली चाहे इस लिंक को फॉलो कर लीजिएगा या सर्च कर लीजिएगा Amit Maurya sir GATE ACADEMY, और मुझे फॉलो कर लीजिएगा, वहीं पे सारी पीडीएफ और सारी वीडियो का लिंक आपको देखने को मिलने वाला है। चलिए, तो हम बात करने वाले हैं, एंड ये छोटा लिटिल बिट इंट्रोडक्शन है, आप एक बार देख लीजिएगा। बात करने वाले हैं Priming Method की। ठीक है, तो यहाँ पर जो है वो दो डिफरेंट टाइप के Pump आपको नजर आ रहे होंगे। ठीक है, दो डिफरेंट टाइप के जो है वो Pump आपको देखने को यहाँ पर मिल रहे हैं। पहले वाला जो है ये अपना सेंट्रीफ्यूगल नेचर का होता है और सेकंड वाला जो ये दादाजी यूज कर रहे हैं ये अपना जो है वो रेसिप्रोकेटिंग नेचर का है। यानी घरों में, खेतों में जो हम गाँवों में यूज करते हैं खेत को पानी देने के लिए जो Pump होता है, मोटर जो होती है, ये हमारी सेंट्रीफ्यूगल नेचर की होती है। और ये हमारी जो है वो रेसिप्रोकेटिंग, जो अपना हैंड Pump होता है घरों में, ठीक है, ये रेसिप्रोकेटिंग नेचर का होता है, रेसिप्रोकेटिंग मैकेनिज्म पे ये जो है वो वर्क करता है। तो बेसिकली प्राइमिंग होता क्या है, देखो आपने मे भी नोटिस किया होगा कि जब हम अपने Pump को स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले, ठीक है, हम उसमें कुछ वाटर को मिला, मतलब फिल करते हैं, उसकी केसिंग में जो है वाटर को भरते हैं और ये इंश्योर हो जाते हैं उसको रनिंग करने से पहले कि पूरे केसिंग में जो है वो वाटर पूरा का पूरा भर गया है, यानी कहीं पर भी एयर का लीकेज नहीं है। तो माइंड में क्वेश्चन ये आता है कि ऐसा हम क्यों करते हैं। मान लो सपोज that अगर हम एयर वाटर की फिलिंग ना करें then क्या प्रॉब्लम होगा। ठीक है, तो आपने मे भी नोटिस किया होगा कि अगर हम वाटर को केसिंग में ना भरें तो वाटर हमारा लिफ्ट नहीं करता है। मान लो सपोज that आपका इंजन है जो सेंट्रीफ्यूगल Pump है, आपने उसको स्टार्ट किया, पावर दिया और इंपेलर जो है वो रोटेट होने लगा, जो रोटर है रोटेट करने लगा, लेकिन वाटर जो है वो लिफ्ट नहीं कर रहा है, सम्प लेवल से वाटर जो है वो आई ऑफ द इम्पेलर तक रीच नहीं कर पा रहा है या रीच करने की जो एबिलिटी है वो अंदर डेवलप नहीं हो पा रही है, ठीक है। वैसे ही आपका रेसिप्रोकेटिंग Pump में भी देखने को मिलता है समर के डेज में खासकर, एंड जहां पर वाटर का लेवल काफी नीचे है तो वहां पर आपने में भी देखा होगा, जैसे हम लोग ऐसे ऐसे प्रेस करते हैं और वाटर लिफ्ट नहीं करता है, तो ऊपर से हम क्या करते हैं, थोड़ा थोड़ा वाटर जो है वो मग से उसमें जो Pump है उसमें हम लोग फॉल कराते हैं, जिससे और धीरे धीरे उसको प्रेस करते रहते हैं, तो धीरे धीरे वाटर जो है वो लिफ्ट करना जो है वो शुरू कर कर देता है। लेकिन इसका मेजर जो आ, वो देखने को मिलता है एप्लीकेशन प्राइमिंग, वो सेंट्रीफ्यूगल Pump के केस में मेरे भाई देखने को मिलता है। अब देखो कभी कभी गांव में लोग क्या करते हैं, जिनको आइडिया नहीं होता है, वो वाटर में काउ डंक मिला देते हैं, ठीक है, गोबर वोबर मिला देते हैं, और कुछ लोग तो मिट्टी उट्टी भी भर देते हैं। तो वैसा हम क्यों करते हैं, ठीक है, उसका लॉजिक अपने को पता होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं करेंगे then क्या होगा और करेंगे तो क्या होगा। तो इन्हीं सारे पॉइंट पे अभी इस सेशन में दस मिनट के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। आराम से बढ़िया देखिएगा, समझिएगा और कोशिश करिएगा कि इंटरव्यू में बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आप जो है इस आंसर को, क्वेश्चन के आंसर को दे सकें, ठीक है। चलिए, तो Priming Method में अगर हम बात करें तो जैसे हमारा ये जैसे एक सेंट्रीफ्यूगल Pump जैसे हमने यहाँ पर डिजाइन देखा बना रखा है, तो पहले जैसे Pump को हमें क्या करना है, स्टार्टअप करना है, ठीक है। Pump को हमें स्टार्टअप करना है और पूरा का पूरा केसिंग जैसे यहाँ पर देखोगे तो इस केसिंग के अंदर जो है एयर फील्ड है, ठीक है, एयर जो है वो फील्ड है, यहाँ एयर फील्ड है। तो एयर यहाँ पर अगर हमारा फील्ड है, ठीक है, तो अगर हम इसको स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर वाटर जो है ये बाहर निकल के नहीं आता है, ये वाटर लिफ्ट नहीं कर पाता। जैसे ये अपना सम्प लेवल है और ये सक्शन पाइप है, तो वाटर इवन इसमें लिफ्ट भी नहीं हो रहा है। दूसरे में अगर हम बात करें, इसमें अगर इस वाले कंडीशन में, तो इसमें देखो हमने जो है वो फिलिंग तो कर रखी है, ठीक है, लेकिन पार्शली फिलिंग कर रखी है। यहाँ पर कुछ अमाउंट से एयर अंदर जो है वो लीक कर रही है, ठीक है, पूरी केसिंग जो है वो वाटर से भरी नहीं है, यानी कहीं ना कहीं केसिंग के अंदर वाटर थोड़ा बहुत लीक कर रहा है। और आपने मैं भी देखा होगा हम यहां तक भर देते हैं, और अगर आप गांव से हो, क्योंकि मैं तो गांव से हूं जैसे, तो अंदर का जो बाहर का जो ये डिलीवरी पाइप है ये हाथ लगा के यहां पर ऐसे इसको हम बंद कर लेते हैं, ठीक है, हवा नहीं जाने देते, अंदर प्रेशर क्रिएट करते हैं, ठीक है, एक इंपैक्ट क्रिएट करते हैं, यहाँ पर इसको हम यहाँ से क्लोज कर लेते हैं एंड then start करते हैं, ठीक है, तो इजिली वाटर जो है ऊपर लिफ्ट कर जाता है। तो इस वाले केस में भी देखो वाटर जो है वो सम्प लेवल से लिफ्ट नहीं हो पा रहा है और ना तो यहाँ पर आपको डिलीवरी देखने को मिल रही है, क्योंकि कुछ पार्सली यहाँ पर अभी भी केसिंग में या पाइप में एयर जो है वो लीक कर रही है मेरे भाई। थर्ड वाले केस में क्या है कि पूरी की पूरी हमने केसिंग जो है वो वाटर से भर दी। अब ये जो है वो वाटर को सम्प लेवल से क्या कर पा रहा है, लिफ्ट कर पा रहा है, मतलब कैपेबल है कि वाटर को यहां से क्या कर ले, लिफ्ट कर ले, और साथ में जैसे लिफ्टिंग स्टार्ट होगी ये वाटर को क्या कर सकता है, डिलीवर कर सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप पूरी केसिंग में एयर रखोगे तब भी ये लिफ्ट और डिलीवरी नहीं कर पाएगा, और अगर पार्शली एयर भी अंदर लीक कर रही होगी तब भी ये लिफ्ट और डिलीवरी दोनों नहीं कर पाएगा, ठीक है। अगर जब तक आप इसको कंप्लीट बिल्कुल एयर टाइट नहीं बना दोगे ये वाटर को डिलीवर्ड नहीं कर पाएगा, ठीक है। पहला जो प्रॉब्लम देखने को यहाँ पर मिलता है। सिमिलरली अगर हम बात करें तो आपका जैसे ये आ, देखा जाए, ठीक है, तो ये अभी मैं डायग्राम भी बना के बताता हूँ। जैसे बकेट यहाँ पर कैसे होता है, ये शाफ्ट हो गया, ये अपना जो है वो रोटर हो गया जिसको हम यहाँ पर इंपेलर बोलते हैं, और यहाँ बैकवर्ड कर्वेचर वाली ये जो है ये बकेट लगी होती है, बैकवर्ड कर्व वेन होती है। और बैकवर्ड कर्व वेन हम क्यों यूज करते हैं यहाँ पर, ये हम अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक है। टरबाइन में फॉरवर्ड क्यों करते हैं, इसमें बैकवर्ड क्यों करते हैं, ठीक है, ये हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। तो यहाँ पर ये जो बैकवर्ड कर्व वेन होती है, जैसे ये जब रोटेट करता है तो वाटर यहाँ से निकल के ऐसे आता है, और वेन की मदद से जो है वो वाटर में हम पावर को ऐड करते हैं, ठीक है। जो पावर जो है वो वाटर के लिफ्टिंग एंड डिलीवरी के लिए क्या होती है, रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। तो जो पावर हम ऐड करते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होती है to lift the water from the sump level and deliver the water in a overhead tank, ठीक है, जो डिलीवरी टैंक आपका होता है। और वो अगर पावर प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाती then यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिलती है। ये जस्ट केसिंग होती है यहाँ पर। तो केसिंग जो है यहाँ पर जो है वो डाइवर्जिंग नेचर की होती है ना, डिफ्यूजर केसिंग यहाँ पर हम यूज करते हैं। अब डिफ्यूजर केसिंग भी क्यों यूज करते हैं ये भी सब हम बाद में देखेंगे। डिफ्यूजर केसिंग होती है डाइवर्जिंग नेचर की, टरबाइन में कन्वर्जिंग होती है, Pump में जो है वो डाइवर्जिंग नेचर की हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो इसमें क्यों होता है वो हम लोग समझते हैं। देखो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जैसे आ, मैंने यहाँ पर डायग्राम बना रखा है, समझिएगा यहाँ पर कैसे होता है। जैसे ये अपना जो है शाफ्ट हो गया, ये इसके रोटर या इंपेलर लगा हुआ है, इस पे बैकवर्ड कर्वेचर वाली वेन है। तो जैसे ही इसको आप एंटी क्लॉकवाइज में रोटेट कराओगे, वाटर जो है इस बैकवर्ड वाले सरफेस पे आना स्टार्ट करेगा। ये इनलेट पॉइंट होगा, ये हमारा जो है वो एग्जिट पॉइंट होगा, ठीक है। या यहाँ पर आप आई ऑफ द इम्पेलर भी बोल सकते हो, यहाँ सक्शन पाइप लगा होगा और संप से वाटर जो है इस इम्पेलर ऑफ आई तक जो है रीच कर रहा होगा, फिर ये वेन जो है वाटर को बाहर फेंकेगी, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ केसिंग लगी होगी, केसिंग से then overhead tank होगा और ओवरहेड टैंक में हम क्या कर देंगे, इसको डिलीवर कर देंगे। तो इसमें पावर का ट्रांसफर कैसे होता है, शाफ्ट पे आप पावर देते हो, शाफ्ट से रोटर पे आता है यानी इंपेलर पावर यहाँ पर आती है, इंपेलर यानी वेन पे, और वेन से फिर वाटर में पावर क्या होती है, ऐड की जाती है, ठीक है। तो ये पावर जो है वो यहाँ पर अपन ट्रांसफर करते हैं, ये पावर जैसे ट्रांसफर, तो इसको हम इंपेलर पावर बोल सकते हैं, एवलर पावर या पावर इनपुट जो हम यहाँ पर वाटर को दे रहे हैं, ठीक है। वी डब्ल्यू वन यहाँ पर क्या है हमारा जीरो है, क्योंकि अल्फा जो है वो नाइन्टी डिग्री होता है। यहाँ पर इनलेट जो है वो रेडियली होता है, इनलेट जो है इनलेट टिप पर रेडियल इंटर करता है, यानी अल्फा जो है वो यहाँ पर जो है वो नाइन्टी डिग्री होता है। और अगर यहाँ वर्लिंग होगी, मतलब यहाँ पर वर्ल हो रहा होगा, तो फिर इजीली जो है ये वेन के सरफेस पे इंटर नहीं कर पाएगा, यहाँ पर आता है, यहाँ ये इनलेट पॉइंट है, ठीक है। तो इनलेट पे वर्ल्ड जो है वो जीरो रखते हैं। जैसे अगर मैं ऐसे बताऊं, यहाँ समझाऊं तो जैसे ये हमारा सक्शन पाइप है, सक्शन पाइप, और इसके बाद यहाँ पर जो है वो अपनी आ, वेन होगी, मान लो वेन में ऐसे बना देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ से इसको यहाँ पर जाना है। अब अगर ये ऐसे रोटेट करता रहेगा तो ये वेन पे आगे की तरफ ऐसे ट्रांसफर नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इस पे भी मैंने एक वीडियो बना रखा है। तो यहाँ पर क्या होगा कि हम लोग जो वर्लिंग होती है वो जीरो कर देते हैं, यानी अल्फा जो है वो 90 डिग्री कर देते हैं, ये यहाँ पर इंपैक्ट करता है, सीधे आगे निकल जाता है। तो इनलेट पे जो है वो वर्लिंग नहीं होती है। सेंट्रीफ्यूगल Pump में इनलेट पे और फ्रांसिस टरबाइन में एग्जिट पे वर्लिंग हम क्या रखते हैं, जीरो रखते हैं, जिसके लिए अल्फा 90 होता है, वहां पर बीटा 90 होता है, ठीक है। वी डब्ल्यू वन यहाँ जीरो, वहां वी डब्ल्यू टू जो है जीरो होता है। अब देखो खेल समझो, यहाँ पर, यहाँ पर ये पावर आपने डेवलप की। अब अगर मान लो यहाँ पर एयर है, ठीक है, तो पहले मैं रो क्यू लिखूंगा, ठीक है, वी डब्ल्यू टू और you to लिखूंगा, सब कुछ तो सेम रहने वाला है, चेंजेस जो होगा वो इसका होगा, इसका चेंज होगा। अब देखो अगर मान लो हमारा एयर है तो यहाँ पर रो किसका आएगा, एयर का आएगा, क्यू आएगा, वी डब्ल्यू टू और you to आएगा। और अगर हमारा रो जो है वो वाटर है तो यहाँ पर रो ऑफ वाटर आ जाएगा, क्यू आ जाएगा, V W two and U two आ जाएगा। अब यहाँ पर आप एक बार थोड़ा सा सोचिए, इसकी जो डेंसिटी होती है ये वन के जी पर मीटर क्यूब के नियर अबाउट होती है, और ये जो है ये अपनी थाउजेंड के जी पर मीटर क्यूब के नियर अबाउट होती है। यानी कहने का मतलब ये है कि दोनों में ऑलमोस्ट जो है वो थाउजेंड के फैक्टर का जो है वो डिफरेंस होता है। अगर आपके केसिंग में एयर लीक कर जाती है तो आपकी जो पावर डेवलप होगी, लिफ्टिंग एंड डिलीवरी पावर जो डेवलप होगी वो हमारी थाउजेंड के फैक्टर से रिड्यूस कर जाएगी मेरे भाई। और अगर केसिंग में वाटर है तो थाउजेंड के फैक्टर से वो पावर जो है वो बढ़ जाएगी। इसीलिए, इसीलिए हम पहले से इंश्योर हो जाते हैं before the starting of the pump कि कहीं केसिंग में वाटर तो नहीं है, अगर वो एयर तो नहीं है। अगर एयर होगा तो वो लिफ्ट एंड डिलीवर्ड नहीं कर पाएगा, एंड लिफ्ट तो पहले आता है, ठीक है, लिफ्टिंग तो हो ही नहीं पाएगी सक्शन पाइप में। इसीलिए हम पहले से पूरी केसिंग को वाटर से भर देते हैं कि जो पावर डेवलप हो रही है वो थाउजेंड के फैक्टर से जो है वो डिक्रीज ना होने पाए मेरे भाई, ठीक है। एयर टाइट रखते हैं। और आपने देखा होगा हल्का सा भी कहीं पर एक छोटा सा होल भी अगर हो जाए ना तो वहां से एयर अगर लीक करने लगे तो पूरा Pump जो है पानी छोड़ देता है, पानी ड्रॉप कर जाता है, नहीं आता है बाहर। इसीलिए हम उसको मिट्टी लगा के, काउ डंग लगा के जो है उसको रबड़ के स्ट्रिप से जो है वो बांध देते हैं। और काउ डंग मिलाओगे, अब देखो क्या होगा, जितना ज्यादा आप यहाँ पर डेंसिटी को बढ़ाते जाओगे उतना लिफ्टिंग पावर ज्यादा डेवलप होती जाएगी। अगर आप वाटर में जो है वो काउ डंग मिला दोगे तो जो मिक्सचर या सोल्यूशन तैयार होगा उसकी डेंसिटी और ज्यादा होगी, तो और जल्दी इजिली लिफ्ट कर लेगा। कुछ लोग मिट्टी उट्टी भर देते हैं, लेकिन उसका डिसएडवांटेज जो है वो इंपेलर के ब्लेड पे देखने को मिलता है, ब्लेड का सरफेस रफ होता जाता है, जिससे पावर का लॉस जो है वो बढ़ जाता है, फ्रिक्शनल लॉसेस जो है वहां पर इंक्रीज हो जाते हैं। तो ये देखने को मिलता है। सेम जो है वो आपको रेसिप्रोकेटिंग Pump यानी कि ये जो नल है इसमें भी देखने को मिलता है, ठीक है। यहां पर भी अगर आप देखोगे तो ऊपर से हम पानी जो है फॉल कराते हैं, जिसकी वजह से, और इसको प्रेस करते हैं, तो जिसकी वजह से ये क्या करता है, ग्राउंड से जो है वो वाटर को जो है वो सक्शन करने में जो है वो कैपेबल हो जाता है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो है वो प्राइमिंग का कॉन्सेप्ट होता है। और I hope कि शायद इस शॉर्ट दस मिनट के सेशन में मैंने आपको आराम से ये बता दिया होगा और इंटरव्यू में आप इसको बता सकते हो, ठीक है। फिर कभी अपन जब देखेंगे तो डिटेल में तो अपन बाद में देखते रहेंगे। इसका पर्पज है जस्ट रिवीजन करना और छोटे-छोटे पॉइंट को रिकॉल करवाना है, तो ये बहुत कुछ, ठीक है, बट ठीक है इतना भी चलेगा, इतना भी आप बोल सकते हो, ना होने से बेटर है, कुछ तो समझ में आए, ठीक है। फिर से मैं रिक्वेस्ट करूंगा टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां सारी पीडीएफ और नोट्स आपको अवेलेबल हैं। एंड साथ में जो है सेशन को शेयर करना मत भूलिएगा।
ऐसा एक सेशन आपको डेली एक या दो मिलते जाएंगे। Okay, thank you.